नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं पिछले संपादकीय से संबंधित वीडियो में पूछे गए प्रश्न के साथ। प्रश्न था कि के संथनम समिति की अनुशंसा पर निम्न में से किसकी स्थापना की गई है। चार ऑप्शन है, ए केंद्रीय सतर्कता आयोग, बी केंद्रीय जांच ब्यूरो, सी ए और बी और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए केंद्रीय सतर्कता आयोग। अब हम देखते हैं आज का पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है the shade of grey. इस संपादकीय को लिया गया है हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय gs paper 2 में शामिल विषय महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संस्थान, संस्थाएं और मंच, उनकी संरचना अधिशेष के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है कि पाकिस्तान का एफएटीएफ के ग्रे लिस्ट में फरवरी 2021 तक बरकरार रहना। एफएटीएफ यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जिसकी स्थापना 1989 में की गई थी और यह एक अंतर सरकारी संगठन है। इसकी स्थापना का उद्देश्य आतंकवादी फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग को वैश्विक स्तर पर रोकना है। और एफएटीएफ की जो हालिया बैठक हुई, उस बैठक में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बनाए रखने पर सहमति हुई है, उस पर बरकरार रखा गया है पाकिस्तान को। अब इसका कारण क्या है? इसका कारण यह है कि पाकिस्तान को जो 27 एक्शन पॉइंट दिया गया था जिस पर पाकिस्तान को काम करना था, तो पाकिस्तान ने इस 27 एक्शन पॉइंट जो कि आतंकवादी फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने से संबंधित था, तो उस पर पाकिस्तान ने मात्र 21 एक्शन पॉइंट पर काम किया है, जबकि 6 एक्शन पॉइंट के संदर्भ में पाकिस्तान असफल रहा है। तो अब यहां पर महत्वपूर्ण यह है कि पाकिस्तान को इन 6 एक्शन पॉइंट पर काम करने के लिए 4 महीने का समय मिला है। तो यह जो 4 महीने का समय पाकिस्तान को प्राप्त हुआ है, पाकिस्तान इसका सदुपयोग कर सकता है। कैसे, वो देखिए। पहला, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा प्रतिबंधित आतंकवादियों और आतंकवादी संगठनों के विरुद्ध कार्रवाई करके। उसके अलावा जो चैरिटेबल संगठन है जिनका लिंक आतंकवादियों और आतंकवादी संगठनों के साथ है, उनके विरुद्ध कार्रवाई करके। उसके अलावा जो भगोड़े आतंकवादी हैं, मतलब जो फ्यूजिटिव हैं, उनको पकड़ना और उनके विरुद्ध मुकदमा चलाना।
उसके अलावा पाकिस्तान सरकार के द्वारा जो एंटी टेररिज्म एक्ट बनाया गया है उसकी सूची में संशोधन करना, और सूची में संशोधन करने का यहां पर अर्थ है कि उसमें उन नामों को भी शामिल करना जो नाम यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा अधिसूचित आतंकवादियों की सूची में है। उसके अलावा नारकोटिक्स और स्मगलिंग, इन दोनों के द्वारा पाकिस्तान में जो आतंकी फंडिंग होती है उसको भी रोकना है। वहीं अगर हम ग्रे लिस्ट के मायने की बात करें तो पाकिस्तान के संदर्भ में आखिर इस ग्रे लिस्ट में अगले चार महीने में बरकरार रहने का क्या अर्थ है? तो अर्थ यहां पर यह है कि पाकिस्तान को International Monetary Fund, World Bank और यूरोपियन यूनियन, तो इनसे आर्थिक मदद लेने में दिक्कत हो सकती है। उसके अलावा जो विभिन्न देश हैं वो विभिन्न देश भी पाकिस्तान में निवेश करने से कतराएंगे और इसका सीधा असर पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था पर पड़ेगा। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था अभी अत्यंत कमजोर है। मतलब ये कि पाकिस्तान के समक्ष आर्थिक चुनौतियां मौजूद होंगी और वो बढ़ेंगी। उसके अलावा देखिए कि यह जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की हालिया बैठक हुई है, उस बैठक में पाकिस्तान के लिए कुछ ऐसी चीजें हुई जो काफी आंख खोलने वाली हैं, अगर पाकिस्तान उसे सही नजरिए से देखता है तो। वह इसलिए क्योंकि पाकिस्तान को चीन, सऊदी अरब, मलेशिया से समर्थन की आस थी और समर्थन की आस का मतलब यह है कि पाकिस्तान को ऐसा लग रहा था कि ये जो देश हैं वह पाकिस्तान को एफ ए टी एफ के ग्रे लिस्ट से बाहर लाने में उनकी मदद करेंगे, लेकिन इनमें से किसी भी देश ने, मतलब चीन, सऊदी अरब, मलेशिया ने पाकिस्तान का समर्थन नहीं किया, जबकि तुर्की ने पाकिस्तान का समर्थन किया है। अब उसका कारण देखिए क्या है। उसका कारण है व्यक्तिगत रूप से जो तुर्की के राष्ट्रपति हैं एर्दोगन, उनकी महत्वाकांक्षा। एर्दोगन की क्या महत्वाकांक्षा है? महत्वाकांक्षा यह है कि वह अपने राजनीतिक अस्तित्व को बनाए रखने के लिए ऑटोमन साम्राज्य के विरासत को पुनर्जीवित करना चाहते हैं, उस विरासत को फिर सामने रखना चाहते हैं। इसीलिए उनका झुकाव काफी हद तक कट्टरवाद की ओर बढ़ता चला जा रहा है। और वहीं यह देखिए कि आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में जो अभी झड़पें चल रही है, जो संघर्ष की स्थिति बनी हुई है और संघर्ष चल भी रहा है, तो उसमें अजरबैजान की मदद कौन कर रहा है? टर्की। और उसमें पाकिस्तान के जो सैनिक हैं उनकी भी मदद मिल रही है अजरबैजान को। अब हम बात करते हैं भारत की। देखिए, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने 2020 में तीन बार पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला। अब इसका क्या अर्थ है वो देखिए। यहां पर यह है कि 2020 में जो तीन बार पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला, तो इससे पहले सितंबर 2019 में ही पाकिस्तान के लिए जो डेडलाइन तय किया गया था वह समाप्त हो चुका था। तो इसका मतलब यहां पर यह था कि ऑटोमेटिकली पाकिस्तान को ईरान और उत्तर कोरिया के साथ ब्लैक लिस्ट में शामिल कर दिया जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया है और पाकिस्तान को अभी भी ग्रे लिस्ट में रखा गया है। तो मतलब यहां पर यह है कि कहीं ना कहीं पाकिस्तान पर एक दबाव है। दबाव क्या है कि पाकिस्तान को आतंकवाद के विरुद्ध उत्तरदायित्वपूर्ण भूमिका निभानी होगी और यह भारत के लिए एक अच्छी बात है। वहीं ग्रे लिस्ट के जो मायने के संदर्भ में हम अभी भारत पर चर्चा कर रहे हैं, उसमें यह भी देखिए कि पाकिस्तान ने कहीं ना कहीं दबाव में आकर ही वहां की संसद ने आतंकवाद निरोधक कानून का निर्माण किया और यह जो आतंकवाद निरोधक कानून का निर्माण पाकिस्तान की संसद के द्वारा किया गया है वह अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप है, जिसमें कि लश्कर तैयबा जैसे मोहम्मद, इन पर दबाव बनाया गया कि वो सार्वजनिक बयान ना करें। उसके अलावा उन पर यह भी दबाव बनाया गया कि वो सार्वजनिक रूप से किसी भी प्रकार के दान या राशि को ग्रहण ना करें। तो ये जो कार्य यहां पर देखा जा रहा है तो यह कहीं ना कहीं पाकिस्तान पर दबाव के स्वरूप में ही यह उभर कर आया है। वहीं अफगानिस्तान में जो शांति की प्रक्रिया चल रही है उसमें पाकिस्तान अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है और खासकर तालिबान के साथ जो अमेरिका बातचीत कर रहा है उसमें पाकिस्तान की भूमिका काफी उल्लेखनीय है। तो अब यहां पर यह है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जो प्रक्रिया अभी चल रही है उस प्रक्रिया में पाकिस्तान से यह उम्मीद की जा रही है कि पाकिस्तान एक जिम्मेवार देश की भूमिका निभाएगा, अपनी भूमिका को उस रूप में सामने रखेगा वैश्विक स्तर पर। तो अफगानिस्तान की जो शांति प्रक्रिया जिसमें पाकिस्तान की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है, तो फिर पाकिस्तान इस शांति प्रक्रिया में अपनी भूमिका को लेकर और भी जिम्मेदार होगा। वहीं अगर हम भारत की बात करें तो भारत का लक्ष्य केवल और केवल सीमा पार आतंकवाद को रोकना नहीं है, तो फिर क्या है? तो भारत का उद्देश्य यह भी है या भारत का लक्ष्य यह भी है कि पाकिस्तान में मौजूद जो आतंकी अवसंरचना है उसको ध्वस्त करना और उसको समाप्त करना। और भारत का जो लक्ष्य है वह पाकिस्तान के हित के दृष्टिकोण से भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो अब आशा इस बात की है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जो प्रक्रिया चल रही है उस प्रक्रिया के यथार्थ से अवगत हो कौन? इस्लामाबाद। तो इस प्रकार पहला संपादकीय जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के ग्रे लिस्ट पर पाकिस्तान के बरकरार रखे जाने पर था, हमने चर्चा की। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है क्लियरिंग द एयर.
और यह जो संपादकीय है इसे भी लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय GS Paper थर्ड में शामिल विषय संरक्षण, पर्यावरण प्रदूषण और क्षरण, पर्यावरण प्रभाव का आकलन के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है भारत के वायु प्रदूषण के स्तर पर अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का बयान। हमें यह पता है कि आगामी 3 नवंबर को अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव होने जा रहा है और राष्ट्रपति चुनाव से पूर्व अमेरिका में यह परंपरा रही है कि राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों के बीच सार्वजनिक बहस का आयोजन किया जाता है। तो इसी सार्वजनिक बहस के अंतिम आयोजन में रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप और डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार बिडेन आमने सामने थे और इसी राजनीतिक बहस के दौरान डोनाल्ड ट्रंप ने भारत, चीन और रूस की हवा को गंदी हवा की संज्ञा दी। अब यहां पर यह महत्वपूर्ण है कि जिस डोनाल्ड ट्रंप ने भारत, चीन और रूस की हवा को गंदी हवा की संज्ञा दी, आखिर तो वही डोनाल्ड ट्रंप पर्यावरण के प्रति कितने संवेदनशील हैं, इसकी भी समीक्षा किए जाने की जरूरत है। समीक्षा करने के बाद हम यह पाते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल में पर्यावरणीय कानूनों जैसे ऑटोमोबाइल और कोल प्लांट के प्रदूषण और उत्सर्जन से संबंधित कानून, तो इन कानूनों की धज्जियां उड़ी है। डोनाल्ड ट्रंप ने जिस चीन और भारत पर उंगली उठाई है, वही चीन और भारत जलवायु परिवर्तन पर जो पेरिस समझौता है उसके प्रावधान को लागू करने पर अपनी प्रतिबद्धता दिखाई है। और खुद डोनाल्ड ट्रंप के नेतृत्व वाली अमेरिकी सरकार ने, अमेरिकी प्रशासन ने पेरिस समझौते से खुद को बाहर रखा है। अब हमने देखा कि डोनाल्ड ट्रंप का नजरिया क्या है। अब हम यह देखते हैं कि भारत के संदर्भ में डोनाल्ड ट्रंप का जो बयान है गंदी हवा के संदर्भ में, तो आखिर इसके क्या मायने हैं। इसके दो मायने हैं। पहला, खराब एवं अपर्याप्त स्वच्छता और दूसरा, बढ़ता प्रदूषण स्तर। तो हम इन दोनों मायनों पर जरा गौर करते हैं। पहला कि खराब एवं अपर्याप्त स्वच्छता। देखिए, एक वेबसाइट है जिसका नाम है आर वर्ल्ड इन वेबसाइट। तो इस वेबसाइट के 2017 के एक सर्वेक्षण के अनुसार जो वैश्विक स्तर पर मौत होती है, उस मौत का 1.4% मौत स्वच्छता के निम्न स्तर के कारण होता है। और वही यह आंकड़ा निम्न आय देश में कितना होता है, कुल मौत का 5%। और इसी 2017 के सर्वेक्षण में भारत की जब तुलना की गई पड़ोसी देशों, खासकर पाकिस्तान और बांग्लादेश से, तो स्वच्छता के स्तर पर भारत की स्थिति बेहतर नहीं थी पाकिस्तान और बांग्लादेश से। मतलब ये कि पाकिस्तान और बांग्लादेश की स्थिति बेहतर थी स्वच्छता के मामले में भारत से।
वहीं वर्ल्ड बैंक के अनुसार निम्न स्वच्छता आर्थिक विकास के मार्ग में बाधक होता है। आखिर किस रूप में निम्न स्वच्छता आर्थिक विकास के मार्ग में बाधक होता है? वह होता है अकाल मृत्यु के संदर्भ में, मतलब प्रीमेच्योर डेथ। वह होता है चिकित्सा लागत के संदर्भ में, मतलब ये कि अगर निम्न स्वच्छता है कहीं पर तो मतलब व्यक्ति संक्रमित हो सकते हैं बीमारियों से, तो फिर उस व्यक्ति को उस बीमारी को समाप्त करने के लिए चिकित्सकीय उपचार करने पड़ेंगे और इस चिकित्सकीय उपचार या लागत जो है उसकी आर्थिक स्थिति पर प्रभाव डालेगा। और फिर एक व्यक्ति जो बीमार रहेगा शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से, तो मतलब यहां पर यह है कि उस देश और उस क्षेत्र का जो मानव संसाधन है उसकी उत्पादन शक्ति भी क्या रहेगी, निम्न रहेगी। वहीं डब्ल्यू एच ओ के अनुसार अगर स्वच्छता पर प्रति डॉलर खर्च किया जाता है तो फिर इससे नौ डॉलर का लाभ होगा। लाभ किस संदर्भ में? दो संदर्भों में, एक बचत के संदर्भ में और एक प्राप्ति के संदर्भ में। बचत का मतलब यहां पर यह है कि अगर स्वच्छता पर प्रति डॉलर खर्च किया जाता है तो फिर इससे क्या होगा कि स्वच्छता का स्तर बढ़ेगा। स्वच्छता के स्तर बढ़ने से क्या होगा, लोग कम बीमार पड़ेंगे। जब लोग कम बीमार पड़ेंगे तो जो चिकित्सकीय लागत है वह क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और स्वास्थ्य देखभाल पर जो लगने वाली लागत है वह भी कम हो जाएगी, और व्यक्ति या जो मानव संसाधन है उसकी उत्पादन शक्ति क्या हो जाएगी, वह बढ़ जाएगी। तो मतलब यह कि उत्पादन दिवस में बढ़ोतरी होगी तो उसकी आय में बढ़ोतरी होगी। तो यहां पर जो नौ डॉलर लाभ की बात की गई है वो दो संदर्भों में, बचत के संदर्भ में और प्राप्ति के संदर्भ में। अब हम बात करते हैं दूसरे मायने की, मतलब बढ़ता वायु प्रदूषण। तो हालिया रिपोर्ट है किसका, state of global air report 2020 या state of global air report. यह रिपोर्ट अमेरिका की एक गैर सरकारी संगठन है, नाम है हेल्थ इफेक्ट्स इंस्टीट्यूट, उसके द्वारा जारी किया जाता है। तो इस state of global air report 2020 में भारत के स्वास्थ्य के संदर्भ में यह बात कही गई है कि भारत के स्वास्थ्य को सबसे बड़ा जो खतरा वह किससे है, वह है वायु प्रदूषण से। ग्लोबल एयर रिपोर्ट 2020 के अनुसार वर्ष 2019 में एक लाख सोलह हजार नवजातों की मृत्यु प्रथम महीने में हुई। और इस मृत्यु का कारण क्या है? इस मृत्यु का कारण है बाह्य वातावरण और आंतरिक वातावरण में मौजूद प्रदूषक। बाह्य वातावरण में कौन से प्रदूषक? तो पार्टिकुलेट मैटर 2.5, और आंतरिक वातावरण में कौन से प्रदूषक? तो कोयला, लकड़ी और गोबर के इस्तेमाल से जो प्रदूषक उत्पन्न होते हैं वो। वहीं जो ग्लोबल एयर रिपोर्ट है उसके अनुसार देश में पीएम 2.5 मतलब पार्टिकुलेट मैटर 2.5 का स्तर 2010 से लगातार बढ़ रहा है।
वहीं एक अलग अध्ययन डाउन टू अर्थ के द्वारा किया गया है। तो डाउन टू अर्थ के state of India's environment 2020 report के अनुसार देश में ऐसे कई शहर मौजूद हैं जहां पर प्रदूषण का स्तर अंतर्राष्ट्रीय मानकों से ज्यादा है। वहीं एक आंकड़े के अनुसार अगर पार्टिकुलेट मैटर 2.5 की बात करें तो इसका वार्षिक औसत स्तर WHO के मानक से चार गुना ज्यादा है। वहीं अगर हम प्रदूषण शमन के उपायों की बात करें तो विभिन्न स्तरों पर देश में प्रदूषण शमन के उपाय भी देखे गए हैं। अब जैसे देखिए, केंद्र सरकार के द्वारा एयरशेड मैनेजमेंट की बात की गई है। वहीं नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम जिसे कि 2019 में प्रारंभ किया गया है और जिसका लक्ष्य 2024 तक वायु प्रदूषण के स्तर में 20 से 30 प्रतिशत की कमी करना है, इसके उपाय अपनाए गए हैं। वहीं हाल ही में दिल्ली सरकार के द्वारा युद्ध के विरुद्ध प्रदूषण अभियान को प्रारंभ किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अनुमोदित ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान अपने उद्देश्यों को लेकर गंभीरतापूर्वक कार्य कर रहा है। भारत स्टेज सिक्स उत्सर्जन मानक को लागू कराने को लेकर सुप्रीम कोर्ट का गंभीर होना। अब निष्कर्ष रूप में हम यह यह बात कह सकते हैं कि ये जितने भी उपाय अपनाए जा रहे हैं वह पर्याप्त नहीं है। पर्यावरण प्रदूषण को कम करने की दिशा में अभी और कार्य किए जाने की आवश्यकता है। खासकर इसलिए भी यह आवश्यक है क्योंकि कोविड 19 के आगामी शीत ऋतु में बढ़ने की संभावना देखी जा रही है। मतलब ये कि उसकी दूसरी लहर की संभावना है, क्योंकि शोधकर्ताओं का यह मानना है कि वायु प्रदूषण के स्तर में अगर वृद्धि होती है तो कोविड 19 के असर में भी वृद्धि देखी जाएगी। इस प्रकार दूसरे संपादकीय के माध्यम से हमने ट्रंप के भारतीय प्रदूषण स्तर पर दिए गए बयान पर चर्चा की। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे और अंतिम संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है ट्रस्ट इन कंपटीशन। और इस संपादकीय को लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय gs paper टू और gs paper थर्ड इन दोनों प्रश्न पत्रों के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार से। इस संपादकीय का आधार क्या है? इस संपादकीय का आधार है गूगल पर एंटी ट्रस्ट केस का दर्ज होना। देखिए, मामला यह है कि अमेरिका के जस्टिस विभाग और अमेरिका के 11 राज्यों के द्वारा गूगल पर मामला दर्ज किया गया है। और मामला जो दर्ज किया गया है उस पर आरोप क्या है ये देखिए, मतलब किस आरोप के आधार पर गूगल पर मामला दर्ज किया गया है। तो आरोप यह है गूगल पर कि गूगल ने सर्च इंजन व्यापार में 90 प्रतिशत से ज्यादा बाजार हिस्सेदारी को प्राप्त करने के लिए सौदा किया है विभिन्न कंपनियों के साथ।
यह किस प्रकार का सौदा है और यह किस प्रकार का डील है, जरा ये देखिए। डील यह है कि विभिन्न प्रकार की कंपनियों और जो ब्राउजर्स हैं उनके जो डिवाइस हैं उस डिवाइस पर प्रीसेट सर्च इंजन रहता है, किसका? गूगल का। तो आखिर इससे इन कंपनियों को या ब्राउजर्स को क्या फायदा होता है? फायदा उन्हें यह होता है कि गूगल उन्हें अपने विज्ञापन से जो गूगल को कमाई होती है उसका वो एक हिस्सा देता है। वहीं देखिए कि यह भी आरोप लगा है गूगल पर कि गूगल एप्पल के साथ मिलकर बाजार में मौजूद जो अन्य प्रतिस्पर्धी हैं उसको बाहर करते हैं। वह कैसे? वह ऐसे कि जो आंकड़े हैं वह आंकड़े यह बता रहे हैं कि अमेरिका में गूगल का जो सर्च ट्रैफिक है उस सर्च ट्रैफिक का आधा वो कहां से होता है? आईफोन से होता है। वहीं एप्पल का लाभ जो है उस लाभ का पांचवां हिस्सा वह उसे कहां से प्राप्त होता है? गूगल से प्राप्त होता है। उसके अलावा गूगल पर यह भी आरोप लगा है कि गूगल नवाचार को प्रभावित करता है। वह ऐसे क्योंकि जो इंटरनेट का मार्केट है, जो सर्च इंजन का मार्केट है, उसमें गूगल का एकाधिकार है और इस एकाधिकार के कारण यूजर्स के समक्ष कोई विकल्प ही मौजूद नहीं होता है। इसी कारण अगर कोई नई कंपनी सर्च इंजन के बाजार में आना भी चाहती है तो फिर यूजर्स तक उसकी पहुंच नहीं हो पाती है। उसके अलावा गूगल प्राइवेसी डेटा को भी प्रभावित करता है। अब ये जितने भी आरोप गूगल पे लगे हुए हैं तो गूगल ने आखिर इस पर क्या प्रतिक्रिया दी? तो गूगल ने यह प्रतिक्रिया दी है कि गूगल की सेवा का उपभोग जो विभिन्न यूजर्स के द्वारा किया जाता है, तो यूजर्स बिना किसी दबाव के गूगल की सेवा का उपभोग करते हैं। उसके अलावा गूगल का यह भी कहना है कि गूगल जो भी सेवा अपने यूजर्स को प्रदान करता है वह उसे मुफ्त में देता है। वहीं गूगल का यह कहना है कि अपनी सेवा के विस्तार के लिए गूगल एप्पल और अन्य स्मार्टफोन कंपनियों को प्रीसेट इंजन के रूप में गूगल को इंस्टॉल करने के लिए कहती है, परंतु इस प्रकार के इंस्टॉलेशन के लिए गूगल इन कंपनियों को भुगतान करती है। अब हम एक नजर डालते हैं भारत एवं गूगल के संबंधों पर, लेकिन उससे पहले हमें यह पता है कि भारत में प्रतिस्पर्धी वातावरण के निर्माण के लिए भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का गठन किया गया है। तो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग गूगल के विरुद्ध इसी प्रकार के समान आरोपों की सुनवाई कर रहा है। अब देखिए कैसे। तो भारत में बिक्री के लिए जो स्मार्ट टीवी आते हैं उन स्मार्ट टीवी में पहले से ही एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होता है और यह मामला भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के पास है।
वहीं पिछले महीने गूगल और पेटीएम के बीच विवाद हुआ। विवाद क्या था? विवाद यह था कि गूगल ने प्ले स्टोर से पेटीएम को कुछ समय के लिए हटा दिया था और पेटीएम ने गूगल पर यह आरोप लगाया कि गूगल का चूंकि एकाधिकार है, इसलिए गूगल हमेशा अपने उत्पादों को ही बाजार में सक्रिय रखना चाहती है और उसे आगे रखना चाहती है। और अगर गूगल को किसी कंपनी से प्रतिस्पर्धा मिलती है तो फिर गूगल उस कंपनी को हतोत्साहित करने का प्रयास करता है। अब निष्कर्ष रूप में अगर हम बात करें तो हम यह कह सकते हैं कि बाजार में गूगल के उत्पाद को जो एकाधिकार मिला हुआ है या जो एकाधिकार का स्थान है, तो इस एकाधिकार की प्राप्ति गूगल ने सरकार से कोई लाइसेंस प्राप्त करके नहीं की है, बल्कि गूगल का यह जो एकाधिकार है वह नेटवर्क का प्रभाव है, क्योंकि इंटरनेट में प्रवेश का जो पहला मार्ग है वह गूगल से होकर ही जाता है। तो महज मामले को दर्ज करना और सजा के रूप में उस पर जुर्माना लगा देना ही इस मामले का समाधान नहीं है, क्योंकि ऐसा इसलिए कहा जा रहा है कि विगत दो दशकों में जो गूगल का उदय हुआ है उसने न केवल व्यापार को प्रभावित किया है, बल्कि गूगल ने राजनीति और समाज को भी प्रभावित किया है। इसीलिए वैश्विक स्तर पर न केवल गूगल बल्कि फेसबुक जैसे भी जो कंपनियां हैं उन कंपनियों की कार्य प्रणाली पर एक व्यापक चर्चा करने की आवश्यकता है और आम सहमति के आधार पर इनसे संबंधित एक वैश्विक कानून बनाने की भी आवश्यकता है, ताकि व्यापारिक एकाधिकार पर रोक तो लगे ही, उसके साथ ही साथ प्रतिस्पर्धी बाजार का निर्माण हो, जिसमें समाज और उपभोक्ता दोनों के हित सुरक्षित हो सके। तो इस प्रकार हमने तीसरे संपादकीय पर भी विस्तार पूर्वक चर्चा की। ये रहा आज का प्रश्न। निम्न कथनों की सत्यता पर विचार करें। तीन कथन है। पहला, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का मुख्यालय पेरिस में है। दूसरा, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम पर्यावरण मंत्रालय द्वारा वर्ष 2019 में प्रारंभ किया गया। तीसरा, गाफा कर एक प्रकार का पर्यटन कर है। सही विकल्प का चयन करें। ऑप्शन ए पहला दूसरा, ऑप्शन बी दूसरा तीसरा, ऑप्शन सी पहला तीसरा, ऑप्शन डी पहला दूसरा तीसरा। कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.